Hello everybody, myself Manoj. I welcome you all in my channel KALONIA ENGLISH CLASSES. मैं एक बार फिर आपका तहे दिल से स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल के अंदर जिसका नाम है KALONIA ENGLISH CLASSES। तो गाइज आज जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपसे डिटेल में डिस्कशन करने वाला हूं as you as you like it. तो As You Like It जो है वो एक Pastoral Comedy प्ले है William Shakespeare के द्वारा, और साथ ही साथ इसे Pastoral Comedy भी बोलते हैं और इसे Romantic Comedy भी बोलते हैं। तो जी हाँ, इसे पेस्टोरल के साथ साथ Romantic Comedy भी कहा जाता है, और ये क्यों कहा जाता है वो इस प्ले, इस वीडियो के अंदर हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। देखिए, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात और बताता हूँ कि आपको ये वीडियो क्यों देखना चाहिए। कि हालांकि बहुत सारे ऐसे वीडियोस हैं जो यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे जिनके अंदर As You Like It जो है वो काफ़ी डिटेल में डिस्कशन, अ, मिल, मिल सकता है, बट मेरे इस वीडियो में आपको दो चीज़ें मिलने वाली हैं। If you people are preparing for the UGC NET exam तो this video is made for you only. अगर आप UGC NET की तैयारी कर रहे हैं तो ये जो वीडियो है वो आपके लिए है, क्योंकि UGC NET की तैयारी करते हैं तो हमें एमसीक्यूज़ का, अ, टॉपिक, एमसीक्यूज़ को करना होता है। बट मैं ये मानता हूँ कि आप एमसीक्यूज़ जो होते हैं उनको डिस्कशन करने से पहले, उनको समझने से पहले आपको किसी भी पर्टिकुलर टॉपिक को डिटेल में समझना पड़ेगा। अगर कोई ड्रामा है, प्ले है, उसका समरी आपको डिटेल में समझना पड़ेगा, और then after you can only understand MCQs and all. So that's why we decided that, uh, first of all I'll, uh, talk about summary, then after I'll talk about MCQs और UGC NET point of view से डिस्कस करेंगे। पहले हम समरी की बात करते हैं। तो लीजिए, without any, uh, wastage of time let's begin now. As You Like It, जैसा कि आप देख, देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पे, As You Like It जो है वो एक Pastoral Comedy है, और Pastoral Comedy के साथ साथ ये William Shakespeare ने इस कॉमेडी को लिखा था। ठीक है, अब आपके मन में ये आएगा कि Pastoral Comedy क्या होता है। देखिए, ऐसा कोई भी प्ले जिसकी सेटिंग फॉरेस्ट के अंदर, कोर्ट के अंदर, जहाँ पर शिप्स, शेफर्ड ये सब मिलते हैं आपको, मतलब जंगल हो, कोर्ट हो, शिप्स हो, शेफर्ड्स हो, इस प्रकार के जो प्ले होते हैं जिनको परफॉर्म किया जाता है, उनकी सेटिंग को इस हिसाब से रखा जाता है, उसको हम पेस्टोरल बोलते हैं। या तो आपको पता है पेस्टोरल पोइम भी होती है। और इस पर्टिकुलर Pastoral Comedy की खास बात यह है कि इसके अंदर मैरिजेस को भी दिखाया गया है, शादियों को भी दिखाया गया है, काफ़ी सारी शादियां होती हैं इसके अंदर, वो भी दिखाया गया है। अब पेस्टोरल तो समझ में आ गया, अब कॉमेडी क्या है। देखिए, कॉमेडी इसमें यह है कि इसके अंदर कॉमेडी को भी इंक्लूड किया गया है, तो इसी वजह से इसको पेस्टोरल के साथ साथ कॉमेडी भी कहा गया है। याद रखिए, इसका नाम है Pastoral Comedy. एग्जाम के अंदर काफ़ी सारे क्वेश्चंस इसमें से आए हुए हैं, तो वो हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। आगे चलते हैं। As You Like It जो है इसे 1599 के अंदर लिखा गया था, ठीक है, और पहली बार 1623 के अंदर फर्स्ट फोलियो इसके अंदर पब्लिश करवाया गया था।
तो Pastoral Comedy याद रखिए यहाँ पर एक क्वेश्चन बनता है कि हमसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि William Shakespeare का पहला Pastoral Comedy कौन सा है। तो याद रखिए As You Like It जो है वो William Shakespeare का पहला Pastoral Comedy है, राइट। आगे चलते हैं। इसे Romantic Comedy भी कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर शादियां हैं काफ़ी सारी, तो उनके बीच में रोमांस को भी दिखाया गया है, तो इसीलिए इसे Romantic Comedy भी कहा जाता है। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि As You Like It के अंदर कुल मिलाकर सात गाने हैं, ठीक है, और उनमें से कुछ फेमस गानों के बारे में मैं आपको बताता हूँ। Under the Greenwood Tree, तो ये फेमस गाना क्यों है ये मैं आपको आगे बताऊंगा, बट इतना समझिए, under the wood, under the Greenwood Tree, so that is the song. इसके साथ साथ ये पहला सॉन्ग था, इसके साथ Blow Blow Thou Winter Wind, ठीक है, ये दो गाने जो होते हैं वो Amiens नाम का एक पर्सन होता है, ठीक है, Amiens नाम का एक पर्सन होता है जिसके द्वारा ये दोनों गाने गाए जाते हैं। आगे चलते हैं। तो इसकी समरी को डिस्कस करने से पहले कुछ कैरेक्टर्स के बारे में डिटेल में डिस्कस करते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या है, ड्यूक सीनियर। ड्यूक सीनियर नाम का एक ड्यूक होता है, उसके भाई का नाम है ड्यूक फेडरिक। तो याद रखिए ड्यूक सीनियर के बड़े भाई, ये बड़ा भाई होता है और इसके छोटे भाई का नाम होता है ड्यूक फेडरिक। अब ड्यूक सीनियर की बेटी का नाम होता है रोजालिंड। रोजालिंड जो है वो ड्यूक सीनियर की बेटी का नाम है। ड्यूक फेडरिक की जो बेटी है उसका नाम है सीलिया। तो कुल मिलाकर ये दोनों क्या हुई, कज़न, ठीक है। और कज़न के साथ साथ ये दोनों काफ़ी अच्छी दोस्त भी होती हैं। तो यहाँ पर मैं इनकी दोस्ती की बात क्यों कर रहा हूँ, उसका एक लॉजिक है, समरी के अंदर आपको समझ में आएगा वो। आगे चलते हैं, फिर एक नया कैरेक्टर आता है यहाँ पर, देखिए वो कौन सा है। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या याद रखना है, अगर हम बात करते हैं As You Like It play है, उसके अंदर सबसे महत्वपूर्ण जो कैरेक्टर है वो है ड्यूक सीनियर। उसके ब्रदर का नाम है ड्यूक फेडरिक, इनकी बेटी का नाम है सीलिया और ड्यूक सीनियर की बेटी का नाम है रोजालिन, राइट। और उसके बाद बात करते हैं ओलिवर, ऑरलैंडो, ये कौन है वैसे तो देखिए यहाँ पर देखिए आप, यहाँ पर आपको समझ में आएगा। देखिए सबसे पहले समझिए sir Roland de Boys, sir Roland de Boys, ये आ, इनके बेटे का जो सबसे बड़ा बेटा है उनका नाम है ओलिवर, दूसरा जो बेटा है उसका नाम है जैक्स, तीसरा जो बेटा है उसका नाम है ऑरलैंडो। तो ये तीनों भाई हैं, याद रखिए। और इनके फादर का नाम है sir Roland de Boys, right. अब देखिए यहाँ पर तो सर ओलिवर जो है वो ऑरलैंडो का बड़ा भाई है और इनके बीच के जो रिलेशनशिप है वो अच्छे नहीं हैं। एक्चुअल में शुरुआत के प्ले की शुरुआत में हम क्या देखते हैं, ओलिवर जो होता है वो लगभग ऑरलैंडो को मारना चाहता है और ऐसा क्यों होता है वो हम समरी के अंदर जानेंगे, ठीक है। यहाँ पर एक रेसलर है, रेसलर समझते हो ना, कुश्ती लड़ने वाला, ठीक है, जो कुश्ती करता है, उसका नाम है चार्ल्स। ये एक प्रोफेशनल रेसलर होता है। फिर यहाँ पर एक फूल है, फूल मतलब जेस्टर, मतलब एक प्रकार का जो कॉमेडी करता है पूरे प्ले के अंदर। तो यहाँ पर एक कोर्ट फूल है, कोर्ट के अंदर एक जोकर होता है, उसका नाम है Touchstone, ठीक है, बड़ा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर है, उसको याद रखिए। और Touchstone के बाद अगला जो कैरेक्टर है उसका नाम है एडम, ठीक है, इस कैरेक्टर का नाम क्या है, एडम। ये एक फेथफुल सर्वेंट होता है और ये हमेशा ऑरलैंडो जब एग्जाइल पर जाता है, एग्जाइल का मतलब होता है कि उसको देश से निकाल दिया जाता है ऑरलैंडो को उसके भाई के द्वारा, तब भाई एडम जो होता है वो ऑरलैंडो के साथ जाता है। और याद रखिए एडम जो है वो ऑरलैंडो का काफ़ी फेथफुल सर्वेंट है, राइट। तो उसके बाद बात करते हैं ऑरलैंडो एंड रोजालिंड। रोजालिंड मैंने आपको बताया था सीनियर ड्यूक सीनियर की बेटी होती है जो कि ऑरलैंडो के प्यार में होती है। और अगर बात करते हैं आ, सीलिया जो कि ड्यूक फेडरिक की बेटी है, वो भाई ऑरलैंडो के बड़े भाई ओलिवर के प्यार में होती है, वो आगे चलकर इनकी शादी भी होगी, तो वो हम देखते हैं। तो आगे हम बात करते हैं एक म्यूजिशियन की बात करते हैं जो गाना वाना बजाता है कोर्ट के अंदर, ठीक है, गाना गाता है, उसका नाम है Amiens, ठीक है, Amiens नाम है उसका, याद रखिए इसका, ये इंपॉर्टेंट है। फिर कुछ शेफर्ड्स की बात करते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि ये एक Pastoral Comedy है, तो Pastoral Comedy का उसका उसकी आइडेंटिटी क्या है, उसकी पहचान क्या है, उसके अंदर अलग अलग प्रकार के जो जो गडरिये होते हैं, फॉरेस्ट के अंदर पूरी की पूरी सेटिंग को रखा जाता है, ठीक है। तो वहाँ पर अलग अलग प्रकार के शेफर्ड्स आते हैं, कुछ गर्ल कुछ बॉयज़ एंड ऑल। तो उनके नाम देखिए क्या होता है। एक का नाम होता है फोइब, जो कि एक लड़की है, शेफर्ड शेफर्डेस है। और सिल्वियस, ये एक शेफर्ड है, गडरिया है, ये एक लड़की है फोइब, याद रखिए फोइब जो है वो एक लड़की है। सिल्वियस जो है वो एक शेफर्ड है। और ऑड्रे, ऑड्रे एक कंट्री की वहाँ मतलब उस जो मतलब जो गांव है वहाँ का, जो एक जंगल है, वो जो गांव होता है वहाँ की एक लड़की है। और एलियन जो होती है वो सीलिया का दूसरा नाम एलियन है, एलिना सॉरी, ठीक है, सीलिया का दूसरा नाम क्या होता है, एलिना। और एलिना क्यों रखा गया इसका नाम वो हम समरी के अंदर जानेंगे।
तो लीजिए अब हम समरी की बात करते हैं। समरी में देखिए पहला point, the play is set. देखिए अगर प्ले की सेटिंग की बात करें तो आपको याद रखना है कि As You Like It जो प्ले है उसकी सेटिंग को, वैसे तो देखिए फ्रांस के अंदर एक duchy नाम का एक शहर है, सिटी है, एक मतलब पुराने टाइम के अंदर ये एक नेशन होता था, ठीक है, duchy, duchy नाम का एक अभी एक स्टेट है पूरा, तो फ्रांस के अंदर है, वहाँ पर इसकी सेटिंग को रखा गया है। मगर जैसा कि मैंने आपको at the very first like starting at the starting I told you कि As You Like It जो है वो एक Pastoral Comedy है, तो पेस्टोरल है तो इसकी सेटिंग को ज़्यादातर रखा गया है। याद रखिए वैसे तो ये duchy के अंदर रखा गया है फ्रांस के अंदर, मतलब आ, मगर ज़्यादातर इसकी जो सेटिंग है, इसका जो परफॉर्मेंस है वो एक फॉरेस्ट के अंदर हुआ था, Forest of Arden. याद रखिए Forest of Arden, इस नाम को अच्छे से याद रखना है, Forest of Arden, इसके अंदर ज़्यादातर प्ले को परफॉर्म किया गया था। आगे चलते हैं। जब प्ले की शुरुआत होती है तो हम क्या देखते हैं कि ड्यूक फेडरिक, जो कि ड्यूक सीनियर का छोटा भाई होता है, वो क्या करता है, ड्यूक फेड ड्यूक सीनियर का जितना भी जो प्रॉपर्टीज़ होती हैं, जितना भी उसका पूरा का पूरा मतलब जो किंगडम है, राज्य है, वो हड़प लेता है। यूजर्प का मतलब होता है हड़पना। वो सारा का सारा हड़प लेता है और हड़पने के बाद क्या करता है, वो अपने कब्जे में ले लेता है। और इसके साथ साथ वो एक और काम करता है। आपको यहाँ पर याद रखना है, मैंने लिखा है रेड पेन से भी कि which was earlier under the possession of Duke senior. तो ये जो duchy होता है, duchy, ये पहले तो ड्यूक, ड्यूक सीनियर का किंगडम होता है, मगर ड्यूक फेडरिक ड्यूक सीनियर को एग्जाइल कर देता है, वहाँ से निकाल देता है और सारा का सारा जो किंगडम है वो अपने कब्जे में ले लेता है। अब जो ड्यूक सीनियर होते हैं वो क्या करते हैं, अब वो अपने दोस्तों के साथ, अपने साथियों के साथ, उसके भी काफ़ी सारे जो उनके जो विश्वास पात्र होते हैं उन लोगों के साथ वो जंगल में चला जाता है, ठीक है। और जंगल में कहाँ जाता है, आर्डन, जो मैंने बताया Forest of Arden, ठीक है, जो ये बताया ना यहाँ देखिए Forest of Arden जो है ये जंगल का नाम है, वहाँ पर ये ड्यूक सीनियर चला जाता है। क्यों चला जाता है? क्योंकि ड्यूक फेडरिक ने उसे अपने किंगडम से, duchy जो किंगडम होता है वहाँ से निकाल दिया। तो ये बात आप याद रखिए। तो लीजिए आगे चलते हैं। अब क्या होता है, यहाँ पर आपको याद रखना है ड्यूक सीनियर की बेटी का नाम है रोजालिंड, ठीक है। जब ड्यूक फेडरिक ड्यूक सीनियर को वहाँ से निकाला दे देता है कि तुम्हें यहाँ से निकाल रहा हूँ और तुम यहाँ से चले जाओ हमारे किंगडम से, क्योंकि उसने किंगडम को हथिया लिया था, मतलब यूजर्प कर लिया था, हड़प लिया था। ये देखिए यहाँ पर हड़प लिया ने, ठीक है। अब यहाँ पर एक पॉइंट क्या है, पॉइंट नंबर थ्री में इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जब ड्यूक सीनियर को वहाँ से निकाल दिया गया, उनकी बेटी को वहाँ से नहीं निकाला।
ड्यूक फेडरिक ने। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि रोजालिंड जो थी वो ड्यूक फेडरिक की बेटी सीलिया के साथ उसके काफ़ी अच्छे रिलेशनशिप थे, काफ़ी अच्छी फ्रेंडशिप थी। मतलब ये बोल सकते हैं कि दोनों के दोनों काफ़ी ज़्यादा क्लोज थे। तो जिस वजह से ड्यूक फेडरिक ने सोचा मेरी सीलिया जो है उसका मतलब टाइम पास कैसे होगा, वो कैसे मतलब रोजालिंड के बिना रहेगी, तो शुरुआत में रोजालिंड को वहाँ पर रहने दिए, दिया गया, ठीक है। तो ये इसका रीज़न था। आगे चलते हैं, ओरलैंडो। अब एंट्री होती है ओरलैंडो की, ठीक है। ओरलैंडो कौन है? ओरलैंडो एक यंग जेंटलमैन है, ठीक है, एक किंगडम है वहाँ का, एक यंग जेंटलमैन है। तो वो क्या देखता है? वो रोजालिंड को देखता है और रोजालिंड को देखकर उसके प्यार में पड़ जाता है, ठीक है, प्यार में पड़ जाता है, उसके काफ़ी ज़्यादा प्यार करने लग जाता है। मगर आगे क्या देखते हैं हम लोग? मैंने आपको बताया था ओरलैंडो का जो बड़ा भाई है उसका नाम है ओलिवर। ओलिवर और ओरलैंडो, ओलिवर एक्चुअल में ओरलैंडो को नापसंद करता है और वो लगभग उसे मार देना चाहता है, ठीक है। तो ओलिवर के कारण ओरलैंडो को किंगडम जो होता है वहाँ छोड़कर जाना पड़ता है और ये ओरलैंडो वहाँ से छोड़कर आर्डन, Forest of Arden में चला जाता है, ठीक है। ओरलैंडो जाने से पहले, ओरलैंडो के जंगल में जाने से पहले मैं आपको कुछ घटनाओं के बारे में बताऊंगा जो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है जानना। देखिए, ओलिवर, ओरलैंडो का बड़ा भाई, अपने छोटे भाई को मारना चाहता है और मारने के लिए क्या करता है मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर मैंने एक कैरेक्टर को बताया था जब मैं कैरेक्टर के बारे में डिस्कस कर रहा था, चार्ल्स। चार्ल्स एक रेसलर है, एक प्रोफेशनल रेसलर है। तो ओलिवर क्या करता है, चार्ल्स को मतलब ये ओलिवर झूठे झूठे मतलब ओरलैंडो की फाइट, ठीक है, ओरलैंडो की जो फाइट है वो चार्ल्स से लड़वा देता है, ठीक है। ओरलैंडो को बोलता है कि मतलब इस प्रकार से कहानी को मैनेज करता है कि ओरलैंडो जो है वो चैलेंज करता है चार्ल्स को और ये दोनों डिसाइड करते हैं कि हम लोग एक कंपटीशन लड़ेंगे, ठीक है। मगर लक अच्छा होता है ओरलैंडो का, अदरवाइज़ तो ये चार्ल्स तो इतना ताकतवर होता है कि वो लगभग ओरलैंडो को मार ही देता, मगर ये लक होता है, तो ओरलैंडो का लक था कि वो बच गया और वो जीत गया, ठीक है। उसने चार्ल्स को हरा दिया और वो ये जो कंपटीशन था, रेसलिंग फाइट थी, ये जीत गया, ठीक है। अब क्या होता है, अब मैं आपको जो घटना थी वापस बताता हूँ कि ओरलैंडो जो है उससे काफ़ी ज़्यादा परेशान किया जाता है ओलिवर के द्वारा, कभी उसकी फ़ाइट करवा दी जाती है, कभी कुछ कभी कुछ। तो यहाँ पर है ना, ओलिवर तो शुरुआत में तो ये सोचता है कि वो ओरलैंडो को मार देगा, ठीक है, मगर ऐसा नहीं होता क्योंकि उसने चार्ल्स को हरा हरा दिया और रेसलिंग को जीत लिया। मगर अब ओलिवर उसे और ज़्यादा परेशान करता है और उसे फोर्स कर देता है, मजबूर कर देता है कि वो वहाँ से भाग जाए, उसके घर से भाग जाए और जाके जंगल में रहे। तो ऐसा ही होता है, ओरलैंडो जो होता है वो अब Forest of Arden में जाके रहने लग जाता है।
आगे क्या देखते हैं, फेडरिक। फेडरिक एक दिन बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है, किसके ऊपर? रोजालिंड पे। रोजालिंड कौन है? ड्यूक सीनियर की बेटी। तो उसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और गुस्सा होकर गुस्से गुस्से में रोजालिंड को बोलता है कि तुम यहाँ से कोर्ट से दफ़ा हो जाओ और तुम हमारी जो मेरा किंगडम है वहाँ से निकल जाओ, ठीक है, जैसे तुम्हारा बाप तुम्हारे फादर गए थे वैसे ही। तो रोजालिंड और सीलिया, ड्यूक फेडरिक की जो बेटी है वो काफ़ी अच्छी फ्रेंड होती है रोजालिंड की। तो ये दोनों डिसाइड करते हैं कि नहीं, मैं तुम्हें अकेले नहीं जाने दूंगी, ठीक है, मैं तुम्हें अकेले नहीं जाने दूंगी और मैं कोशिश करूंगी कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूं। तो रोजालिंड और सीलिया दोनों डिसाइड करते हैं कि भाई वो दोनों के दोनों साथ मिलकर भाग जाएंगे जंगल में, और अपने साथ एक कोर्ट का जो मूर्ख होता है, कोर्ट का जो जेस्टर जिसको हम लोग जोकर बोलते हैं, मजाकिया, ठीक है, उसको साथ ले जाती है। याद रखना, अब एग्जाम में एक क्वेश्चन आ सकता है कि रोजालिंड सीलिया अपने साथ किसको लेकर गई थी, तो किसको लेकर गई थी? Touchstone को, ठीक है, Touchstone को अपने साथ लेकर गई थी। आगे चलते हैं। नाउ रोजालिंड, देखिए होता क्या है, रोजालिंड और सीलिया जो होती है वो जंगल में भाग जाती हैं और वहाँ पर भागने से पहले वो अपना जो भेष होता है वो अपना भेष बदल लेती है, अपना रूप बदल लेती हैं। तो रोजालिंड जो होती है वो भी डिस्गाइज हो जाती है, सीलिया जो होती है वो भी डिस्गाइज हो जाती है। रोजालिंड जो होती है वो अपना भेष बदलती है एक यंग आदमी के रूप में, और जो सीलिया होती है वो एक पुअर लेडी के रूप में अपना रंग, अपना भेष बदलती है। तो गाइज यहाँ पर याद रखने वाली इंटरेस्टिंग बात पता है क्या है? यहाँ पर बात यह है कि रोजालिंड जो है वो अपना भेष बदलती है। तो हमसे क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है कि रोजालिंड ने अपना भेष बदलकर अपना क्या नाम रखा, तो वो नाम रखा था गेनीमेड। याद रखिए, अब आगे जंगल के अंदर जब आगे की जो कहानी चलेगी वहाँ पर मैं बार बार गेनीमेड का नाम लूँगा। तो गेनीमेड कौन है? रोजालिंड, ठीक है। और यहाँ पर एलिना कौन है? एलिना जो है वो है सीलिया। सीलिया डिस्गाइज होकर एक पुअर लेडी के रूप में बन जाती है और वो अपना नाम रखती है सीलिया। अब आगे चलते हैं तो देखिए आगे क्या होता है। तो यहाँ पर दोबारा मैंने उस बात को रिपीट किया ताकि आप अच्छे से इसको समझ सकें। तो यहाँ पर याद रखिए रोजालिंड गैनीमेड बन जाती है और सीलिया एलिना बन जाती है, ठीक है। और ये दोनों अब जो आर्केडियन जो फॉरेस्ट है, ठीक है, जिसको हम Forest of Arden बोलते हैं, Forest of Arden में अब वहाँ पर ये पहुँचती हैं। वहाँ पर पहुँचने के बाद जो ड्यूक होता है, ठीक है, जो रोजालिंड का जो फादर होता है, वो उनको इमीडिएटली नहीं मिलता, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मतलब गेनीमेड और एलिना जंगल में पहुंची तो उनके फादर वहाँ पर Forest of Arden में तैयार मिले कि हाँ भाई, ऐसा नहीं था। होता क्या है, शुरुआत में गेनीमेड और एलिना वहाँ पर पहुँचती हैं, वहाँ पर पहुँचती है, उसी जंगल में पहुँचती है जहाँ पर उसके फादर ड्यूक सीनियर भी अपने सपोर्टर्स के साथ रह रहे हैं। तो आगे देखिए कहानी कहाँ चलती है। गेनीमेड और Elena now lives in forest in a cottage. तो ये दोनों अब जंगल के अंदर रह रही हैं, एक कॉटेज के अंदर, एक झोपड़ी के अंदर रह रही हैं। तो मैंने झोपड़ी भी बना देता हूँ, आपको याद रहेगा।
ठीक है, आगे देखते हैं। तो अब बात करते हैं ओरलैंडो की। ओरलैंडो को मैंने आपको बताया, ओलिवर ने ओरलैंडो को भगा दिया घर से। तो ओरलैंडो जो है अपने सर्वेंट एडम के साथ, अब वो भी क्या करता है, जंगल चला जाता है। जंगल में उसकी मुलाकात होती है ड्यूक सीनियर के साथ। ड्यूक सीनियर के साथ मुलाकात होती है। जैसे ड्यूक सीनियर के साथ मुलाकात होती है और उसके आदमी जो ड्यूक सीनियर के जो साथी होते हैं, जो सपोर्टर होते हैं, उनके साथ मुलाकात करते हैं। तो ओरलैंड जो ड्यूक सीनियर जो होता है वो एक्चुअल में मुलाकात कैसी होती है उसकी कहानी मैं बताता हूँ। हालांकि मैंने उसको लिखा नहीं है यहाँ पर, बट मैं आपको बता देता हूँ। ओरलैंडो का जो सर्वेंट है एडम, ये काफ़ी कमज़ोर होता है और इसे काफ़ी ज़्यादा भूख भी लगी होती है। तो ओरलैंडो जो होता है वो कहीं ना कहीं से ड्यूक सीनियर को देखता है, तो ड्यूक सीनियर के पास खाना मांगने के लिए ये जाता है और खाना वो खुद के लिए नहीं मांगता, वो एडम के लिए मांगता है। ठीक है, और जो ड्यूक सीनियर जो होता है वो इसका welcome करता है कि भाई खाना मांग, खाना खाने आया है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ओरलैंडो को बोलता है कि तुम आ जाओ हमारे साथ खाना खाओ, बट ओरलैंडो बोलता है कि नहीं, मुझे खाना अपने लिए नहीं चाहिए, मुझे एडम मेरे सर्वेंट के लिए चाहिए, क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर होता है। तो इस प्रकार ओरलैंडो जो होता है वो ड्यूक सीनियर और उसके साथियों से मिलता है जंगल में। ठीक है, इस प्रकार ओरलैंडो को आ, मतलब वहाँ पर रहने के लिए बोला जाता है। तो ओरलैंडो और उसका साथी एडम अब ड्यूक सीनियर के साथ रहने लग जाते हैं। आगे हम कहानी में बढ़ते हैं तो हम क्या देखते हैं, ओरलैंडो। ओरलैंडो जो है वो रोजालिंड से काफ़ी ज़्यादा प्यार करता है और वो जंगल में जितने भी पेड़ होते हैं उन पेड़ों के ऊपर एक प्यार भरी कविता लिखता जाता है और वो कविता के अंदर रोजालिंड का नाम भी बार बार वो लिखता जाता है। ठीक है, याद रखिए ओरलैंडो जो है वो रोजालिंड के प्यार में होता है और वो हर एक पेड़ पर रोजालिंड की प्यार भरी कहानियाँ लिखता जाता है, मतलब लव पोइम्स को लिखता चला जाता है। तो यहाँ पर याद एक इंटरेस्टिंग बात मैं बताता हूँ, जो सर्वेंट एडम है इस कहानी के अंदर, जो ओरलैंडो का सर्वेंट होता है, उसका रोल ये कहा जाता है कि William Shakespeare ने निभाया था प्ले के अंदर। तो ये एक बात है, याद रखिए इसे। आगे चलते हैं, पॉइंट नंबर सेवनटीन की तरफ बढ़ते हैं। Rosalind in love with Orlando. Rosalind जो होती है वो भी ओरलैंडो के प्यार में होती है और मीट्स हिम एज गेनीमेड। रोजालिंड जो होती है वो एक्चुअल में पता है क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ। रोजालिंड जो होती है ना, वो जब उन पेड़ों को देखती है, मैंने आपको बताया था पेड़ों पर ओरलैंडो लव पोइम लिखता चला जाता है और उसका नाम भी लिखता है रोजालिंड का। तो रोजालिंड देखती है पेड़ों पे कोई, कोई मतलब एक पोइम लिख रहा है और उसके अंदर उसका नाम भी है, तो उसे बड़ा अजीब सा लगता है। तो ऐसे करते करते कहीं ना कहीं रोजालिंड जो होती है, जो अभी भेस बदलकर गेनीमेड के रूप में रह रही है, मतलब एक लड़का होता है गेनीमेड, यंग बॉय, उसकी शक्ल में रहती है। तो रोजालिंड मतलब गेनीमेड जो होती है वो ओरलैंडो से मिलती है और मिलने के बाद pretends to counsel him to cure. तो गेनीमेड ओरलैंडो से मिलती है और उसकी पूरी कहानी सुनती है कि किस प्रकार ओरलैंडो जो है वो रोजालिंड के प्यार में है। तो यहाँ पर गेनीमेड जो होती है वो यहाँ पर ऑरलैंडो को बोलती है कि तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, मैं तुम्हारे जो प्यार है उसका इलाज कर करूँगी, ठीक है। काउंसिल हिम टू क्योर, मतलब तुम्हें इस प्रकार से काउंसिल करूँगी कि तुम प्यार में तुम्हें सुकून मिले, तुम्हें आ, मतलब उसका रिजल्ट निकले कुछ ना कुछ, ठीक है। और ऐसा क्या करती है वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, him of being in love, देखिए मतलब यहाँ पर ये काउंसिल करती है ताकि जो वो आ, जो ऑरलैंडो प्यार में होता है वो कहीं ना कहीं उसे राहत मिले प्यार में। तो यहाँ पर गेनीमेड जो होती है वो ऑरलैंडो को ऐसा वादा करती है। आगे गेनीमेड क्या करती है, गेनीमेड कहती है कि he will take Rosalynde's place and that he and Orlando can act out their relationship. तो यहाँ पर गेनीमेड पता क्या बोलती है ऑरलैंडो को कि तुम बिल्कुल भी चिंता मत करो, जो रोजालिंड का जो प्ले है, रोजालिंड का जो रोल है, ठीक है, तुम्हारे साथ, वो मैं निभाऊंगी, ठीक है, और तुम्हें प्यार का एहसास मैं नहीं दिलाने दूंगी। हालांकि याद रखिए रोजालिंड एक लड़का है यहाँ पर, ठीक है, मतलब सॉरी रोजालिंड नहीं, गेनीमेड यहाँ पर एक लड़का है और वो ये बोलता है बोलता है कि रोजालिंड की जगह मैं ले लूँगी और मैं तुम्हें प्यार का एहसास करवाऊंगी और तुम अपने जो रिलेशनशिप है उसको आगे बढ़ाऊंगी। अब ये ऐसा क्यों बोलते हैं वो मुझे थोड़ा नहीं क्लियर हुआ, नो प्रॉब्लम, आगे चलते हैं। अब एक शेफर्ड शेफर्डेस की एंट्री होती है जिसका नाम होता है Foebe, F O E B, Foebe. Foebe नाम की एक लड़की होती है, वो क्या करती है, वो गेनीमेड को देखती है और गेनीमेड को देखते ही उसके प्यार में पड़ जाती है, ठीक है। अब इसी प्रकार तो कॉमेडी शुरू होगी। तो गेनीमेड जो होती है, गेनीमेड जो होता है सॉरी, वो क्या करता है, वो किसी भी प्रकार से कोई इंटरेस्ट नहीं दिखाता फोइब के अंदर। फोइब की स्पेलिंग ये आएगी, ठीक है, वो फोइब के अंदर कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिखाता। तो देखिए आगे क्या होता है, आगे कहानी बढ़ती है तो उसमें हम क्या देखते हैं, तो ये फोइब और गेनीमेड के बारे में बताने के बाद आगे चलते हैं। आगे हम क्या देखते हैं, जो Touchstone होता है जो कि गेनीमेड और एलिना के साथ आया हुआ है, वो जब जो ओड्रे नाम की एक एक लड़की होती है, एक शेफर्ड, मतलब एक जो शेफर्ड शेफर्डेस होती है, तो जब Touchstone ऑड्रे को देखता है तो वो उसके प्यार में पड़ जाता है, ठीक है, और उससे वो शादी करने के लिए उसको वू करता है, मतलब शादी के लिए उसको प्रपोज भी करता है। तो यहाँ पर ना कुछ इस प्रकार समझते हैं, फोइब फोइब जो होता है वो एक लड़की है, वो गेनीमेड के प्यार में होती है, बट गेनीमेड किसी भी प्रकार का रिटर्न रिटर्न लव नहीं शो करता। Touchstone जो होता है वो ऑड्रे नाम की एक लड़की है, उसके प्यार में पड़ जाता है और उससे शादी करना चाहता है। यहाँ पर एक नया शेफर्ड आता है जिसका नाम था विलियम। विलियम भी ऑड्रे नाम की एक लड़की से प्यार करता है, मतलब सेम लड़की से प्यार करता है जिससे कि Touchstone करता है, मगर ऑड्रे अब किससे प्यार करती है उसके बारे में आगे जाके खुलासा होगा और वो किससे शादी करेगी वो आगे जाकर हमें पता लगेगा। अब हम आगे चलते हैं।
अब गाइज आगे चलते हैं। अब जंगल के अंदर ओलिवर पहुंचता है। अब आपके मन में ये सवाल आएगा कि ओलिवर जंगल में क्यों आता है, ठीक है। ऑरलैंडो तो ओलिवर ने ऑरलैंडो को वहां से भगा दिया घर से, तो ऑरलैंडो का जंगल में आना तो जायज़ है, बट ओलिवर क्यों जंगल में आया, इसका रीज़न मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअल में क्या होता है कि ड्यूक फेडरिक जो कि अभी किंगडम का किंगडम के ऊपर राज कर रहा है, तो वो क्या देखता है कि उसकी बेटी, ठीक है, सीलिया जो है वो रोजालिंड के साथ भाग गई है, मतलब उसको पता नहीं है कि वो कहाँ गई है, ठीक है। तो वो उसको एक ये बात तो ज़रूर पता होता है कि जो ऑरलैंडो है वो कहीं ना कहीं रोजालिंड के प्यार में था, ये बात उसको पता होती है। तो अब ड्यूक फेडरिक उसके भाई ऑरलैंडो के भाई ओलिवर को डांट लगाता है, काफ़ी ज़्यादा झिड़की देता है कि तुम्हारी भाई जो है उसने मेरी बेटी और रोजालिंड को भगाकर जंगल में ले गया। तो अब इसको बोलता है कि ओलिवर तुम जाओ जंगल में और ऑरलैंडो को पकड़ कर लेकर आओ। तो यही रीज़न था ऑरलैंडो जो है वो अब जंगल में आ गया। तो अब आते ही उसकी क्या मतलब स्वागत होता है कि ऑरलैंडो जो है उसके ऊपर एक शेरनी जंगल के अंदर एक शेरनी लॉयनस अटैक कर देती है ओलिवर के ऊपर। और अचानक से क्या देखते हैं ऑरलैंडो जो कि अभी पेड़ के पास कविता लिख रहा है रोजालिंड के बारे में, वो ओलिवर को देखता है और उसको बचाने के लिए फटाफट शेर से बचाने के लिए उसके ऊपर टूट पड़ता है। तो कुल मिलाकर ओलिवर की रक्षा की जाती है ऑरलैंडो के द्वारा। अब जब ऑरलैंडो को जब ये पता लगता है कि ऑरलैंडो सॉरी ओलिवर को जब ये पता लगता है कि ऑरलैंडो ने मेरी रक्षा की है, तो उसको एहसास होता है, वो रिपेंट करता है, वो पश्चाताप करता है। पश्चाताप किस चीज़ का करता है? क्योंकि अब तक तो ओलिवर हमेशा ही ऑरलैंडो को मारना चाहता था जान से, तो अब ओलिवर को अपने भाई की कद्र महसूस होती है, ठीक है। अब ओलिवर क्या होता है, रिपेंट करता है और जिस प्रकार का व्यवहार उसने ऑरलैंडो के साथ किया तो वो उन सब के लिए सॉरी होता है, ठीक है। आगे देखिए क्या होता है। अब अचानक से ऑरलैंडो और ओलिवर ऑरलैंडो ओलिवर को अपने घर लेकर जा रहा होता है, तो रास्ते में ओलिवर जो है वो एलिना और रोजालिंड को आ, को मिलता है। तो ओलिवर जैसे ही एलिना को देखता है, जो कि अभी सीलिया है अपना भेष बदलकर, ठीक है, पुअर लेडी पुअर गर्ल, तो ओलिवर जैसे ही एलिना को देखता है वो उसके प्यार में पड़ जाता है और वो उससे शादी करने के लिए प्रपोज कर देता है ऑन the spot. देखिए कितना फास्ट काम हो रहा है। तो जैसे ही वो प्यार के लिए प्रपोज करता है तो सीलिया बोलती है कि ठीक है, ठीक है, वो वादा करती है कि हम लोग शादी कर लेंगे। तो गाइज अब कहानी का फाइनल सीन आ चुका है। फाइनल सीन के अंदर हम क्या देखते हैं कि तीन से लेकर चार कपल जो हैं वो जंगल में शादी कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑरलैंडो की। ऑरलैंडो जो होता है वो रोजालिंड के प्यार में होता है। तो अब रोजालिंड जो होती है वो अपनी शक्ल मतलब अपना जो भेस होते हैं वो उतार कर वापस ऑरलैंडो के मतलब साथ सामने आ जाती है और ये दोनों शादी कर लेते हैं। तो दो जोड़ा नंबर, कपल नंबर वन। उसके बाद ओलिवर जो है सीलिया से शादी करता है और सीलिया शादी का वादा करके उससे ऑन गिवन टाइम में शादी करती है। अब बात करते हैं सिल्वियस। सिल्वियस जो होता है वो फोइब से शादी करता है, ठीक है, और Touchstone जो होता है वो ऑड्रे से शादी करता है। तो इस प्रकार ये चार शादियां होती हैं। तो इसी प्रकार से इसी इसी पर्टिकुलर प्ले को हम लोग लोगों ने Pastoral Comedy का नाम दिया, क्योंकि इसके अंदर कॉमेडी भी है और पेस्टोरल इसलिए क्योंकि क्योंकि ये काफ़ी सारी सेटिंग को जंगल में रखा गया है और बहुत सारे इसके अंदर कैरेक्टर्स ऐसे हैं जो शेफर्ड हैं, गडरिए हैं और शादी भी होती है जंगल में। तो इस प्रकार से इसको Romantic Comedy और साथ साथ Pastoral Comedy का नाम भी दिया गया। अब क्या होता है, जब फेडरिक को पता लगता है कि सारे के सारे जन जो हैं वो जंगल में हैं, तो फेडरिक भी वहाँ पर आता है। जब वो आ रहा होता है तो रास्ते में उसको एक साधु मिलता है। तो साधु से वो इतना ज़्यादा प्रभावित होता है कि वो डिसाइड कर लेता है फेडरिक कि वो अपना राजपाट छोड़कर संन्यास का जीवन जिएगा और एक रिलीजियस गुरु बन जाएगा, ठीक है। तो फेडरिक अपना सारा राजपाट अपने भाई को दे देता है। उसके भाई का नाम क्या होता है, मैंने आपको बताया था, ड्यूक सीनियर। तो ड्यूक सीनियर को अब वो सारे के सारा अपना किंगडम वापस दे देता है और अब खुद फेडरिक रिलीजियस लाइफ को अडॉप्ट कर लेता है। तो गाइज इसी के साथ कहानी जो है वो खुशी के साथ एंड होता है। और अब हम आगे चलते हैं UGC NET point of view से इसको रीड करते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है आगे रीड करना। देखिए अब हम बात करते हैं सबसे पहले UGC NET point of view से देखते हैं इस पर्टिकुलर प्ले को जिसका नाम है As You Like It, जो कि Pastoral Comedy है और Romantic Comedy है। तो सबसे पहले बात करते हैं जो As You Like It है उसकी सेटिंग को रखा गया है ए duchy in France, ठीक है, याद रखिए duchy in France. और ज़्यादातर इसकी सेटिंग को Forest of Arden में रखा गया है। याद रखिए मैं बार बार इस चीज़ को प्रोनाउंस कर रहा हूँ, इस चीज़ को बोल रहा हूँ कि Forest of Arden, Forest of Arden के अंदर ज़्यादातर इसकी सेटिंग को रखा गया है और just because of that this play is called as Pastoral Comedy, okay. और इसके अंदर बहुत सारे रोमांस को दिखाया गया है, शादियों को दिखाया गया है, इसलिए इसको Romantic Comedy का भी नाम दिया गया है, ठीक है। Pastoral Comedy भी है और Romantic Comedy भी है। और दूसरी बात यह है कि As You Like It जो है उसके अंदर सात सॉन्ग है कुल मिलाकर, जिसके अंदर दो इंपॉर्टेंट सॉन्ग्स हैं, Under the Greenwood Tree जो Amiens के द्वारा गाया गया है और Blow Blow Thou Winter Wind ये भी Amiens के द्वारा गाया गया है। अब एक यहाँ पर एक Touchstone की एक कोटेशन है, वो बड़ी इंपॉर्टेंट है, वो मैं आपको बताता हूँ, ठीक है। क्या पता एग्जाम के अंदर ये कोटेशन जो है वो आ जाए। देखिए ये quotation, the fool doth think he is wise. The fool doth, doth का मतलब डज, ठीक है, डज है यहाँ पर। The fool doth think he is wise, मतलब कि एक फूल, एक मूर्ख इंसान जो होता है वो सोचता है कि वो एक समझदार बुद्धिमान इंसान है। But the wise man knows himself to be a fool, मगर जो एक बुद्धिमान इंसान जो होता है वो ये जानता है कि मैं एक मूर्ख हूँ। तो ये जो कोटेशन है ये Touchstone के द्वारा दी गई है। गाइज यहाँ पर मैं ये क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि ये एग्जाम में आ जाती हैं ऐसी चीज़ें, ठीक है, इसलिए मैंने यहाँ पर आपको ये बताया। याद रखिए इस कोटेशन को। सो गाइज आगे चलते हैं, आगे क्या देखते हैं। मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि भाई इस पूरी प्ले के अंदर, Pastoral Comedy के अंदर As You Like It जिसका नाम है William Shakespeare के द्वारा लिखा गया है, उसके अंदर दो गानों के बारे में मैंने आपको बताया था। तो वो मैंने बार बार क्यों बताया, उसका रीज़न ये है कि Thomas Hardy के हार्डी का नाम तो सुना ही होगा आपने, जिन्होंने काफ़ी अच्छे अच्छे जो नॉवेल्स हैं वो लिखे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि एक सॉन्ग का जो इस As You Like It के अंदर एक गाना है under the Greenwood Tree, ये गाना जो है ना इससे प्रभावित होकर, ठीक है, Thomas Hardy ने एक नॉवल का नाम भी रखा है इसके नाम पर। तो कहने का मतलब ये है कि under the Greenwood Tree इसके नाम पर, ठीक है, As You Like It के अंदर ये गाना है, इसके नाम पर Thomas Hardy ने अपना एक नॉवल है जिसका नाम रखा है under the Greenwood Tree. ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसलिए मैं इसको बार बार बोल रहा हूँ कि under the Greenwood Tree जो है वो Thomas Hardy का एक नॉवल भी है, और ये कहा जाता है कि जो नॉवल है इसका जो नाम है ये इंस्पिरेशन लिया था under the Greenwood Tree song से, जो कि As You Like It के अंदर एक गाना है। अब हम बात करते हैं As You Like It का सोर्स क्या है, ठीक है, कहाँ से William Shakespeare को प्रेरणा मिली, कहाँ से वो इंस्पिरेशन मिला इसको लिखने का। कहा जाता है कि एक थॉमस लॉज, थॉमस लॉज के बारे में आपने सुना है, थॉमस लॉज का एक वर्क है जिसका नाम है Rosalynde Euphues Golden Legacie. Rosalynde Euphues Golden Legacie, ये पर्टिकुलर एक वर्क है जिसके इंस्पिरेशन लेकर William Shakespeare ने अपना play As You Like It को लिखा था। तो guys you should keep this point in your mind, very important point. अब कुछ इंपॉर्टेंट कोटेशंस की बात करते हैं। जैक्स के बारे में तो आपने सुना ही होगा, ओलिवर और ऑरलैंडो का ब्रदर है जैक्स, जो कि मिडिल ब्रदर है, ठीक है। ये इस प्ले के अंदर क्या बोलता है, act two scene seven, act two scene seven के अंदर आ, कुछ कोटेशन बोलता है, बड़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन है। कहा जाता है कि William Shakespeare का मोस्ट फेमस मोनोलॉग है ये, मोस्ट फेमस मोनोलॉग। मोनोलॉग पता है क्या होता है, जब एक इंसान आ, किसी आ, मतलब बंदे से बोलता है उसके होने, देखो जब जैसे कि हम सोलिलोक्यू होता है ना हमारा सोलिलोक्यू, सोलिलोक्यू में क्या होता है कि एक इंसान जो होता है वो अपने आप से बातें करता है, ठीक है। हमें पता होता है कि सामने कोई है नहीं, बट वो अपने आप से बातें करता है। और मोनोलॉग में क्या होता है कि इंसान बातें कर रहा है और किसी के साथ किसी को कुछ बता रहा है, बट उस जिस जो लिसनर है, जो सुन रहा है, जो ऑडियंस है, उसका होने का ना होने का हमें कुछ नहीं पता कि वो ऑडियंस है भी, जो लिसनर वो सुन भी रहा है या नहीं, ठीक है। तो वो हमें नहीं पता होता, सिर्फ हमें ये पता होता है कि जो कैरेक्टर है, जो, जो मतलब पर्सन है वो बोल रहा है। तो चलिए मोनोलॉग को मैंने आपको बताया। अब हम बात करते हैं जैक्स की वो कोटेशन जो कि बड़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन है। All the world is a stage, जितना पूरा संसार जो है वो एक स्टेज है। And all the man and women, all the man and women merely players, और जितने भी मैन आदमी और औरत होते हैं वो केवल एक प्लेयर मात्र है, ठीक है। They have their exist exits and they have entrances, मतलब वो वे लोग एग्जिट भी करते हैं और उनके पास एंट्रेंस भी है, मतलब वो एंटर भी करते हैं और वो एग्जिट भी करते हैं। And one man is his time plays many parts, और एक आदमी अपने अलग अलग समय के अंदर वो अलग अलग प्रकार के रोल को, पार्ट को प्ले करता है, ठीक है। ये बड़ी इंपॉर्टेंट कोटेशन है, इसको आप याद रख सकते हो सिंपल तरीके से। All the world is a stage, सारा संसार जो वो एक स्टेज है, मतलब एक प्लेटफॉर्म है। वहाँ पर क्या करता है, जितने भी मैन और वुमेन है वो क्या है, मेयरली ए प्लेयर। वहाँ पर वो क्या करते हैं, प्लेयर हैं वो लोग, ठीक है, वहाँ पर वो कलाकार हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट कोटेशन थी जैक्स के द्वारा जो William Shakespeare का प्ले और As You Like It के अंदर कहा गया है। फिर जैक की एक और कोटेशन है, fool a fool I met a fool in the forest, a fool a fool I met a forest, I met a fool in the forest. ये कोटेशन है जैक्स के द्वारा, याद रखिए दो कोटेशन बोली गई है जैक के द्वारा। फिर जैक जो है इसका पूरा नाम है मेलनकली जैक्स। मेलनकली जैक्स क्यों कहा गया है? मेलनकली का मतलब होता है दुखी इंसान। एक्चुअल में क्या होता है कि जो जैक्स है ना, पूरे प्ले के अंदर एक मास मतलब नाखुश इंसान होता है। जो पूरे प्ले के अंदर हम देखते हैं काफ़ी दुखी इंसान है, नाखुश आदमी है, इसलिए इसको मेलनकली जैक्स के नाम से पुकारा जाता है। तो अब गाइज कुछ क्वेश्चंस को ले लेते हैं, एमसीक्यूज को लेते हैं जो एग्जाम में, प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए हैं। तो number one, number one question look at here, all the world is a stage and all the man and women merely players, this line occurs from which play. तो ये जो लाइन है जो मैंने अभी आपको कोटेशन पढ़ाया था, तो ये क्वेश्चन में एग्जाम में आ चुका है ये क्वेश्चन। तो इसमें ही हमसे ये पूछा गया कि ये जो लाइन है William Shakespeare के किस प्ले में, William Shakespeare का नाम भी नहीं दिया हुआ, सिर्फ ऑप्शन देंगे चार और आपसे ये पूछा जाएगा कि ये लाइन कहाँ पर आती है। तो याद रखना As You Like It के अंदर ये लाइन आई हुई है। अगला कोटेशन देखते हैं, in As You Like It when Oliver brings in the bloody napkin dyed in Orlando's blood, why does और Rosalind faint. फेंट का मतलब होता है बेहोश हो जाना, बेहोश।
ठीक है, तो which of the following is not the correct answer, इनमें से कौन सा आंसर जो है वो करेक्ट नहीं है। तो गाइज आपको यहाँ पर याद रखना है कि ये जो लाइन मैंने आपको बोला था, when Oliver brings in the bloody napkin dyed in Orlando's blood, why does Rosalind faint. तो रोजालिंड जो थी वो ऑरलैंडो से काफ़ी ज़्यादा बेहद प्यार करती थी। तो इसके अंदर भाई जो डी ऑप्शन है वो हमारा गलत ऑप्शन है, मतलब कि which of the following is not the correct answer, तो this is not the correct answer और ये तीनों ऑप्शन करेक्ट हैं क्योंकि many will swoon when they look at blood. Swoon का मतलब होता है अचेत होना, ठीक है। कहने का मतलब क्या होता है कि बहुत सारे लोग जब खून को देखते हैं तो वो अचेत हो जाते हैं, तो ये बात भी करेक्ट है। She faints because of the her real concern and anxiety for Orlando. तो रोजालिंड जो होती है वो बेहोश हो जाती है क्योंकि वो एंग्जाइटी फील करती है ऑरलैंडो के लिए। एंग्जाइटी का मतलब होता है चिंता, ठीक है, ऑरलैंडो के लिए वो चिंता फील करती है। Frailty thy name is woman, frailty का मतलब होता है निर्बलता, ठीक है, निर्बलता, दाई नेम इज वुमेन, तुम्हारा नाम जो है वो वुमेन है, मतलब निर्बलता का नाम ही वुमेन है, ये कहा गया है। अगला देखते हैं, I will put myself in poor and mean attire and with a kind of umber smirch by face. The word umber means, यहाँ पर जो वर्ड है, जो शब्द शब्द है अंबर, इसका मतलब क्या है? तो इसका मतलब सिंपल सा है, भूरा रंग, मतलब ए डस्टी येलो और ब्राउन पिगमेंट, पिगमेंट, ठीक है, डस्टी एंड ब्राउन पिगमेंट, तो ये इसका करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं। अगला एक क्वेश्चन आया हुआ एग्जाम के अंदर कि William Shakespeare के जितने ये जो नीचे प्ले दिए गए हैं इनको सीक्वेंस में लगाओ, ठीक है, जो कि अर्ली प्ले है, मिडिल प्ले है और लेट है, ठीक है, एक, दो और तीन। तो गाइज इसके अंदर सी आंसर करेक्ट होगा क्योंकि सबसे पहले लव लेबर लॉस्ट आया, उसके बाद मिड समर नाइट आया, उसके बाद As You Like It आया, उसके बाद एंटनी, क्लियोपैट्रा और टेम्पेस्ट। तो इस प्रकार ये सीक्वेंस है क्योंकि हमारा जो थर्ड, मतलब आ, मैं बात कर रहा हूँ As You Like It, As You Like It जो है वो हमारा आ, पहला जो पार्ट, सेकंड जो पार्ट है William Shakespeare का, वहाँ पर हमें As You Like It मिलता है, ठीक है। और Antony and Cleopatra and the Tempest जो है वो हमारे William Shakespeare का जो थर्ड करियर था, third stage, third stage of career थी, उसके अंदर ये मिलते हैं देखने को। तो third answer would be the correct answer. So last बस ये चार पांच पॉइंट्स हैं, इंपॉर्टेंट है, डिस्कस कर लेते हैं। Important quotes, As You Like It के अंदर कुछ इंपॉर्टेंट कोटेशंस हैं, उसके बारे में बताता हूँ। All the world stage, all the all the world is a stage and all the man and women merely players. तो ये कोटेशन मैंने आपको बता दी थी जो जैक्स के द्वारा बोली गई थी, तो ये इंपॉर्टेंट है। फिर जैक ने एक और कोटेशन बोली है, a fool a fool I met a fool in the forest. तो ये कोटेशन भी जैक के द्वारा कही गई है, तो जैक हमारा ये रहा, और जैक ने ये ड्यूक सीनियर को कहा था, तो ये बात याद रखिए, ये एक मोनोलॉग है, ठीक है।
और दूसरा है, ये इंपॉर्टेंट है एक, love is merely madness, love जो है वो केवल एक पागलपन है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट है। If I were a woman I would kiss as many of you as had beards that pleased me. तो यहाँ पर जब रोजालिंड जो है वो एक लड़का बनी हुई है और लड़का बनी हुई है, तो ये जो कोटेशन है ना, ये कोटेशन ओरलैंडो के द्वारा रोजालिंड को कहा गया था। सॉरी, रोजालिंड एक लड़का बना हुआ है, रोजालिंड ने ये कोटेशन ओरलैंडो को बोला था, ठीक है। और क्योंकि ओरलैंडो जो है उसकी दाढ़ी होती है, तो रोजालिंड क्या बोलती है कि if I were a woman, अगर मैं एक औरत होती तो I would kiss as many of you, ठीक है, as had beards that pleased me. तो यहाँ पर रोजालिंड जो है वो ओरलैंडो को बोलती है, जो कि अभी अपना भेस बदलकर, ठीक है, गेनीमेड के रूप में होती है, तो वो बोलती है अगर मैं एक वुमेन होती, क्योंकि रोजालिंड अभी क्या है, गेनीमेड है, गेनीमेड क्या होता है, एक यंग लड़का होता है, ठीक है। तो वो अप, अपने बिलव्ड ओरलैंडो, जो ओरलैंडो को पता नहीं होता कि गेनीमेड जो है वो मेरी रोजालिंड है, तो रोजालिंड क्या बोलती है कि if I were a woman, अगर मैं एक औरत होती जो कि अभी गेनीमेड बनी हुई है वो, तो मैं तुम्हें इतना किस करती और तुम्हारी जो बियर्ड है, ठीक है, वो मुझे प्लीज़ कर रही है, मुझे खुशी दे रही है। तो इस प्रकार ये कोटेशन भी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिए। एंड uh, अगला है एक कोटेशन जो है हैरोल्ड ब्लूम की, हैरोल्ड ब्लूम की एक कोटेशन है, वो ये कहता है कि Rosalind is among Shakespeare's greatest and most fully realised female character, ठीक है, fully realised, fully realised female character जितनी भी William Shakespeare ने अपने प्लेस के अंदर यूज़ की गई है, जितनी भी कैरेक्टराइज किया गया है, जितना भी दिखाया गया है, उसमें से Rosalind one of the best है, ग्रेटेस्ट है। ये किसने कहा था? हैरोल्ड ब्लूम ने कहा था। इस बात को याद रखिए। तो गाइज आई थिंक हमने काफ़ी लंबा वीडियो बनाया आज का, और आई होप दैट कि whatever I try to make you people understand, you people have understood properly. और इसी, आ, इसी तरह मैं आपको नई नई वीडियोस के साथ इंट्रोड्यूस करवाता रहूँगा, ये मेरा प्रॉमिस है। गाइज़ मुझे मोटिवेट कीजिए, कमेंट कीजिए, और कैसा आपको वीडियो लगता है तो ये प्लीज़ मुझे बताइए। अगर कोई कमी नज़र आती है तो वो भी आप प्लीज़ लिख कर बताइए ताकि मैं उसको इम्प्रूव कर सकूं। मेरा हमेशा ये कोशिश रहती है कि मैं NET पॉइंट ऑफ व्यू से इस चीज़ को डिस्कस करूं। Thank you very much, thank you.